Hello friends, welcome back to my channel Gain Brain with Himanshi Rishi. And आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एजुकेशन से रिलेटेड Current Affairs और ये रहने वाला है पार्ट ट्वेल्थ ऑफ द वीडियो। जी हाँ, इससे पहले मैं ग्यारह पार्ट्स ऑलरेडी ला चुकी हूँ इसी सीरीज़ के Education current affairs से रिलेटेड। सो, अगर अभी तक आपने वो पार्ट नहीं देखा या फिर कोई भी पार्ट गलती से मिस कर दिया, सो, उसका लिंक मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। मोर ओवर अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं then please do subscribe my channel and video को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Now let's get started with the questions. First question, India's first vertical university campus is set to be set up in which of the following places? India की पहली वर्टिकल यूनिवर्सिटी का कैंपस कौन सी जगह में बनेगा वो हमें बताना है, ठीक है। अभी तक इंडिया में एक भी वर्टिकल यूनिवर्सिटी का कैंपस नहीं है। वर्टिकल मतलब एकदम सीधा खड़ा हुआ सा कैंपस, जैसे एमएनसीज की बिल्डिंग होती है ना, वो काफ़ी बिल्डिंग्स वर्टिकली होती है, बट अगर हम स्कूल्स या कैंपस वगैरह देखें वो बहुत फैले हुए होते हैं, वर्टिकल नहीं होते बट फैले हुए होते हैं काफ़ी बड़े से एरिया में, ठीक है। सो आज तक इंडिया में कोई भी कैंपस पढ़ाई का यूनिवर्सिटी का वर्टिकल बिल्डिंग में नहीं है। सो फर्स्ट हमें बताना है कौन सी जगह में बनेगा जो कि सीधी खड़ी सी बिल्डिंग होगी यूनिवर्सिटी की। सो, चार ऑप्शंस हैं, Mumbai and Thane, Delhi and Mumbai, Rajasthan and Mumbai या फिर कर्नाटका। सो, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option A, that is Mumbai and Thane. So अभी हम इसके बारे में और पढ़ते हैं कि ये है क्या। सो, इंडिया का first ever vertical university campus जो अभी बना नहीं है, जो बनेगा वो कहाँ बनेगा? मुंबई और थाने में, अभी हमने ऊपर डिस्कस किया। और इसमें लिखा है कि आपको क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कौन सी स्टेट, अभी तो साफ-साफ सिटी के नाम लिखे थे, ठीक है, बट आपसे पूछा जा सकता है घुमा फिरा के कि कौन से स्टेट में इंडिया का पहला वर्टिकल यूनिवर्सिटी कैंपस बनेगा। तो उस सिनेरियो में ऑप्शन जो अगर महाराष्ट्र होगा आपको वहाँ पे करेक्ट आंसर महाराष्ट्र टिक करना है, ठीक है। और ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है, साफ-साफ इसमें लिखा है due to the chronic shortage of land. So Mumbai एक बहुत इंडिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? मुंबई, ठीक है। सो जो वहाँ पे लैंड है, अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड बहुत कम है, वहाँ पे लोगों के घर बहुत कंजस्टेड कंजस्टेड होते हैं और बहुत महंगे होते हैं। छोटा सा भी एरिया वहाँ पे बहुत महंगा है, रेंट भी अगर एक कमरे का भी लो तो वहाँ पे मुंबई में बहुत महंगा पड़ता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे रहने की जगह ही बहुत कम है। So just because of this कि लैंड की कम अवेलेबिलिटी है, इसकी वजह से कैंपस फैला हुआ नहीं बनेगा बट खड़ा इरेक्ट बनेगा। सो इंडिया का ये पहला ऐसा कैंपस होगा। सो स्टेट महाराष्ट्र, सिटी कौन सी? Mumbai, Thane. Next question, the University of Mumbai has signed memorandum of understanding two universities of which of the following country? So हाल ही में यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई ने कौन सी कंट्री के साथ एक मेमोरेंडम साइन किया है, एक काइंड ऑफ डील साइन करी है उस कंट्री की दो यूनिवर्सिटीज़ के साथ, ठीक है। क्यों? बिकॉज ऑफ एक्सचेंज प्रोग्राम्स। अब एक्सचेंज प्रोग्राम्स में क्या होता है, किसी स्टेट या फिर किसी कंट्री के बच्चे दूसरी कंट्री में जाते हैं कुछ पंद्रह दिनों के लिए, बीस दिनों के लिए, एक दो महीनों के लिए, वहाँ के स्कूल्स में, वहाँ के बच्चों के घरों में वो रहते हैं। जी हाँ, ऐसा होता है एक अच्छे अच्छे स्कूल्स में एक्सचेंज प्रोग्राम्स। सो वहाँ पे वो रहते हैं और वहाँ के वो बेसिकली एक्सचेंज प्रोग्राम्स क्यों होते हैं कि वहाँ का उनको कल्चरल चीज़ें पता चले, ठीक है, कल्चरल बिलीव्स क्या है उस कंट्री के, उस जगह के, उनके स्कूल में क्या पढ़ाई होती है और हमारे स्कूल में वो क्या चीज़ नहीं है, या फिर क्या हमारे स्कूल में है, क्या उनके स्कूल में नहीं है। सो बेसिकली यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई ने कंट्री के साथ दो यूनिवर्स उस कंट्री की दो यूनिवर्सिटीज़ के साथ एक deal kind of memorandum sign किया है for further exchange programs. So हमें उस कंट्री का नाम बताना है, यूएसए, यूनाइटेड किंगडम, जापान या फिर चाइना। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number A, that is USA. जी हाँ, यूएसए के साथ ये इन्होंने मेमोरेंडम साइन किया है। Next very important question, which program has recently been launched by the Ministry of Education's Innovation Cell to nurture innovation and collaborative problem solving? So हाल ही में Ministry of Education's Innovation Cell ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, क्यों? कि बच्चों को वो नर्चर कर सके उनका इनोवेटिव स्किल्स, ठीक है। और अगर इनोवेटिव है हमारे बच्चे, उनकी क्रिएटिविटी इनोवेटिव है, वो बढ़ रही है, तो वो बेसिकली प्रॉब्लम सॉल्विंग में भी हेल्प करती है। सो, ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जिसका मेन फोकस क्या है? To nurture innovation and collaborative problem solving. ये तो हमें इसके एम बता दिए क्वेश्चन में, बट हमें उस प्रोग्राम का नाम बताना है। उल्लास प्रोग्राम, स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2023, युवा 2023 या फिर नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई भी नहीं। सो इम्पॉर्टेंट ये क्वेश्चन इसलिए क्योंकि हाल ही में दो तीन दिन पहले ही इसकी बैठक हुई है, इसे लॉन्च किया गया है। सो, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number B, that is smart India hackathon 2023।
So what is Smart India Hackathon 2023? और इसकी आप रेड में हाईलाइट देख सकते हैं, इसकी जो शॉर्ट फॉर्म है एस आई एच है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि एस आई एच 2023 क्या है। So it is Smart India Hackathon. ये क्या है? It brings the next generation evolution by inclusion of new methodology. So basically ये न्यू मेथडोलॉजीज ये ऑफर करती हैं, बच्चों को सिखाती है। क्यों? क्योंकि बच्चे अगेन इन जो इसका मेन एम है, बच्चे इनोवेटिव बन सके, और अगर वो इनोवेटिव बन जाएंगे सो बेसिकली ये उनको न्यू स्टार्टअप में हेल्प करेगा। स्टार्टअप क्या होता है? अगर कोई अपना न्यू कोई काम खोलना चाहे सो इंग्लिश में हम उसे स्टार्टअप बोलते हैं, ठीक है। सो ऑब्वियसली अगर हमारे बच्चे इनोवेटिव होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग अगर उनमें ये चीज़ होगी, ठीक है, तो वो ऑब्वियसली वो अपने न्यू स्टार्टअप्स खोल सकेंगे। सो जो ये, अ, स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2023 है, ये इन बच्चों की इन स्किल्स को इन्हें आगे लेकर जाते हैं। सो बेसिकली इनको डेवलप करते हैं, ठीक है, बच्चों के इनोवेटिव स्किल्स को। सो बेसिकली आप देख सकते हैं 7500 इनोवेशन इंस्टीट्यूट्स से ये जुड़ा हुआ है ये प्लेटफॉर्म, एंड ये बच्चों को हेल्प करता है कि उनके डाउट्स क्लियर कर सके जहाँ पे उन्हें डाउट्स आ रहे हैं, ठीक है, जो उनकी क्वेरीज हैं। तो बेसिकली आपको एम पता होना चाहिए और इस प्रोग्राम का नाम पता होना चाहिए। Which city is named as the best city of India? ये I know education current affairs से रिलेटेड नहीं है, but let me tell you one thing. NVS का जब लास्ट टाइम एग्जाम हुआ था तो ऐसा क्वेश्चन उसमें देखने को मिला था, ऑल्दो उन्होंने भी मेंशन किया था education current affairs ही आएंगे, बट एक दो ऐसे क्वेश्चंस थे, ठीक है, कि लास्ट टाइम साहित्य अकेडमी अवार्ड किसे मिला था, नोबेल प्राइज से एक क्वेश्चन था। सो, और एक क्वेश्चन ऐसा भी था बेस्ट सिटी, ठीक है, बेस्ट सिटी कौन सी है, बेस्ट स्टेट कौन सी है। और एक और क्वेश्चन था कि ऐसी कौन सी सिटी है जिसमें पानी की प्रॉब्लम ही नहीं है। सो ये NVS के क्वेश्चंस मैं आपको बता रही हूँ, बट ये हाल ही में, अ, कल ही, कल या परसों ही बेस्ट सिटीज़ के अवार्ड दिए हैं 2022 के, ठीक है, स्मार्ट सिटीज़ ऑफ इंडिया ये अवार्ड का नाम था। सो ये परसों ही दिए गए हैं, बट ये 2022 के दिए हैं, पिछले साल की जो बेस्ट सिटी थी, ठीक है। तो 2023 के ऑब्वियसली अगले साल दिए जाएंगे। सो अगर क्वेश्चन में आएगा तो यही पूछा जाएगा पिछले साल 2022 की कौन सी थी। So which city is named as the best city of India 2022, ठीक है। सो इंडिया की कौन सी सिटी को बेस्ट सिटी 2022 का अवार्ड मिला है हाल ही में? कैलकाटा, इंदौर, अहमदाबाद या फिर Bangalore. So the correct answer is the B option, that is Indore.
अब इसे बेस्ट सिटी का अवार्ड क्यों मिला है? बिकॉज पिछले छः सालों से इंदौर सबसे क्लीनेस्ट सिटी है, सबसे साफ़ सुथरी सिटी है पिछले छः सालों से इंडिया की। सो इस बार इसे बेस्ट सिटी का खिताब दिया गया है। अच्छा, मैं आपको सेकंड और थर्ड भी बता देती हूँ। जो सेकंड बेस्ट सिटी है वो है सूरत, और जो थर्ड बेस्ट सिटी का अवार्ड दिया गया है आगरा को। But for exam point of view first ही हमें मतलब पूछा जाएगा। Now which city is named as the best state of India? पहले तो सिटी के बारे में पूछा था, अब हमसे स्टेट के बारे में पूछा है। कौन सी स्टेट इंडिया की बेस्ट स्टेट 2022 का खिताब दिया गया है या फिर है, ठीक है। सो उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number C, that is Madhya Pradesh. हाँ, मध्य प्रदेश को ही ये अवार्ड दिया गया है बेस्ट स्टेट 2022 का। अब इसे ये अवार्ड क्यों मिला? बिकॉज बहुत सारी डेवलपमेंट हुई है लास्ट ईयर, अर्बन डेवलपमेंट और मतलब बहुत सारी, अगर देखा जाए जो लास्ट ईयर में सबसे ज़्यादा अगर किसी भी स्टेट में डेवलपमेंट हुई है तो वो मध्य प्रदेश में हुई है, और इसी के चलते इसे बेस्ट स्टेट का अवार्ड दिया गया है। अब सेकंड बेस्ट स्टेट का अवार्ड दिया गया है तमिलनाडु को, और जो थर्ड बेस्ट स्टेट है वो टाई है between Rajasthan and Uttar Pradesh. Again first ही पूछा जाएगा, अगर एग्जाम में पूछा गया तो फर्स्ट हमें सिटी और, अ, स्टेट दोनों का फर्स्ट ही याद रखना है। अच्छा, वन थिंग, अगर आप चाहते हैं कि एनवीएस के जितने भी लास्ट टाइम एजुकेशन से रिलेटेड Current Affairs आए हैं एग्ज़ाम में, अगर आप चाहते हैं कि मैं प्रीवियस ईयर के Current Affairs एनवीएस वाले, बिकॉज हाल ही में 2022 दिसंबर में, अ, वही एग्ज़ाम हुआ था जिसके अंदर साफ-साफ लिखा था एजुकेशन से रिलेटेड Current Affairs आने हैं, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए, बिकॉज, अ, मेरे पास है, मैंने क्वेश्चन पेपर्स देखे हैं ऑनलाइन काफ़ी हैं, सो मैं उनमें से देख के मैं वीडियो ला सकती हूँ, ओनली इफ़ अगर आप मुझे बोलेंगे तभी। अदरवाइज़ ऐसे भी जैसे कि Education current affairs अभी चल रहे हैं, ये भी सही तरीका है, बट वो प्रीवियस ईयर के questions to get an idea कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं आपको लग जाएगा, और मोर ओवर आपको और न्यू क्वेश्चंस भी देखने को मिल सकते हैं। Now next question, UNESCO has decided to dedicate the International Day of Education dash to Afghan girls and women. So UNESCO ने जो इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन है, ठीक है, अब हमें पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन कौन सा है। सो, जो इस बार का इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन है, यूनेस्को ने डेडिकेट किया है अफगान की गर्ल्स और औरतों को, विमेन और गर्ल्स को, लड़कियों और औरतों को। सो, हमें डे बताना है इसमें। बेसिकली घुमा फिरा के पूछा गया है कि इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन कौन से दिन आता है और उसको डेडिकेट किया है अफगान की गर्ल्स को और विमेन को, किसने? यूनेस्को ने। सो सॉरी, ए ऑप्शन 16 जनवरी, बी ऑप्शन 5 सितंबर, सी ऑप्शन 23 जनवरी या फिर डी ऑप्शन 24 जनवरी। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number D, that is 24 जनवरी। सो 24 जनवरी को इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन बनाया जाता है। क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि इस बारी का इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन किसको डेडिकेट किया है, तो ये भी हमें पता होना चाहिए, women of Afghan. A five-day Jeevan Vidya Shivir was organized for the teachers of government schools of which state or UT? So, किसी स्टेट की या फिर यूटी की गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट स्कूल्स में अपने टीचर्स के लिए पाँच दिन का जीवन विद्या शिविर ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है। सो बेसिकली जीवन विद्या शिविर एक वर्कशॉप है। सो, हमें उस स्टेट का या फिर उस यूटी का नाम बताना है, यूनियन टेरिटरी का, किसने ये वर्कशॉप अपने टीचर्स के लिए, गवर्नमेंट टीचर्स के लिए करवाई थी, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश या फिर हरियाणा। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number B, that is Delhi. So Delhi के गवर्नमेंट स्कूल्स ने अपने गवर्नमेंट टीचर्स के लिए जीवन विद्या शिविर का वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज करवाया था। सो, ये उसी से रिलेटेड है, जीवन विद्या शिविर से देख लेते हैं क्या है। Delhi State Council of Education Research and Training, so basically S C E R T ने ये पाँच दिन का जीवन विद्या शिविर अपने टीचर्स के लिए गवर्नमेंट स्कूल्स के त्यागराज स्टेडियम में करवाया था, ठीक है, पाँच दिनों का, जिसमें अराउंड चार हज़ार टीचर्स गए थे इस वर्कशॉप को अटेंड करने। और डेट भी मेंशन है, अट्ठाईस जैन से एक फरवरी के बीच में ये वर्कशॉप हुई थी। सो बेसिकली मैं बता देती हूँ, इस वर्कशॉप के अंदर ना लाइफ स्किल्स के बारे में बताया था कि लाइफ स्किल्स क्या, कि कैसे हमें मनी से ज़्यादा अटैच नहीं होना चाहिए, कैसे हमें छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढने की आदत होनी चाहिए, ठीक है। सो बेसिकली लाइफ स्किल्स के बारे में जीवन विद्या शिविर के अंदर सिखाया गया था।
आगे बढ़ने से पहले let me just tell you, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए इन क्वेश्चंस की तो उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। मोर ओवर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आज के क्वेश्चंस का लेवल आपको कैसा लगा, एंड लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को। Now moving on to the next question. Prime Minister Modi has recently paid the instalment of 630 crore rupees under which scheme? So हाल ही में मोदी जी ने, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने इंस्टॉलमेंट पे करी है कितने की? 630 करोड़ की, ठीक है। ये किस स्कीम के अंडर इन्होंने करी है इतनी बड़ी instalment? PM Shri scheme, Samagra Shiksha scheme, mid day meal scheme या फिर इनमें से कोई भी नहीं। सो, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number A, that is PM Shri scheme. Last time, last year ही ये स्कीम लॉन्च की गई थी मोदी जी द्वारा, पीएम श्री स्कीम। सो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बन सकता है, ठीक है। इस स्कीम की फुल फॉर्म क्या है, इस स्कीम का मेन एम क्या है, सो अभी वो हम सब पढ़ेंगे आगे। सो बेसिकली ये हाल ही में जो इसमें हुआ है वो यही है कि मोदी जी ने 630 करोड़ रुपीस दिए हैं कुछ स्कूल्स के लिए, ठीक है, कुछ 620 अराउंड स्कूल्स के लिए उन्होंने इतनी बड़ी अमाउंट दी है। सो अभी हम पढ़ेंगे कि पीएम श्री स्कूल्स है क्या। So what is next question, what is the full form of PM Shri scheme? अभी हमने पढ़ा पीएम श्री स्कीम के बारे में, बट हमने फुल फॉर्म नहीं डिस्कस करी। सो ये नेक्स्ट क्वेश्चन ही था इसका, इसलिए मैंने नहीं बताया। सो पीएम श्री स्कीम की फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन ए है पीएम स्कूल्स ऑफ Rashtriya India, next option PM schools for rising India, C option PM Shiksha for rising India या फिर D option PM Shiksha for Rashtriya India. So जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है B option, that is PM schools for rising India. So ये इसकी आपको फुल फॉर्म अच्छे से पता होनी चाहिए कि पीएम श्री स्कीम की जो फुल फॉर्म है वो है PM schools for rising India. So जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया आ, कि ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, तो हमें पता होना चाहिए लास्ट ईयर ये लॉन्च हुई थी कब? सितंबर 2022 में। To be more specific it was launched on 7 September, ठीक है, 7 सितंबर 2022 में ये लॉन्च की गई थी पीएम मोदी द्वारा। और बेसिकली इसका क्या एम है? इसका यही एम है कि अभी जो हमारे एग्जिस्टिंग स्कूल्स हैं, ठीक है, वो और बेटर बन पाए और हर स्कूल में इम्प्लीमेंटेशन हो NEP 2020 का, ठीक है। सो अगर ऑब्वियसली न्यू चीज़ें अगर हम ऐड ऑन करेंगे, न्यू करिकुलम हम ऐड ऑन करेंगे तो बहुत पैसे भी चाहिए होंगे। सो इसीलिए इन्होंने अभी ये हाल ही में इंस्टॉलमेंट ये पे किया है। और लास्ट आप पॉइंट देखिए, under the scheme there is a provision of setting up of more than 14,500 PM Shri schools. तो जैसे मैंने आपको बताया इस स्कीम के अंडर जो अभी बात हुई है 14,500 स्कूल्स नए खुलेंगे, ठीक है। सो इसीलिए इसका बहुत बड़ा इनका बजट सेट है काफ़ी करोड़ों में। सो उसकी अभी एक इंस्टॉलमेंट पे करी है कुछ 620 स्कूल्स के लिए, ठीक है। 620 स्कूल्स के लिए अभी जो हमने ऊपर पढ़ा 630 करोड़ की इंस्टॉलमेंट अभी हाल ही में मोदी जी ने पे करी है। सो बेसिकली इस स्कीम की आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, अभी कितने की इंस्टॉलमेंट करी है, इस स्कीम का मेन एम क्या है, तो ये हमें सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। और ये लॉन्च कब हुई थी? Last year. Which state और UT has launched EMC curriculum in their syllabus? बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। um, कुछ टाइम पहले ही, कुछ टाइम पहले का मतलब है मेरा 2-3 साल पहले ही एक न्यू करिकुलम एक स्टेट ने अपने स्कूल्स में लॉन्च किया था, ठीक है। और ये काफ़ी पॉजिटिव इसका रिस्पॉन्स भी आया, इसके बारे में काफ़ी बात भी हुई और इस करिकुलम का नाम है EMC करिकुलम। सो ऐसी कौन सी स्टेट या फिर यूटी ने EMC करिकुलम अपने पढ़ाई में या फिर अपने बोर्ड में इंक्लूड किया है? जम्मू एंड कश्मीर, दिल्ली, हिमाचल एंड प्रदेश या फिर हरियाणा। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number B, that is Delhi. So Delhi बहुत बहुत चीज़ें अपने करिकुलम में ऐड करता है और जिसकी बहुत सराहना भी की जाती है, जिसके बहुत पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स भी दिए देखे जाते हैं। सो जो इसका सबसे पहला मेन है, मैं आपको जल्दी जल्दी बता देती हूँ, ठीक है। इसके लिए मैंने अलग स्लाइड नहीं बन-, बनाई, बट आपको पता होना चाहिए दिल्ली ने अभी हाल ही में 2-3 साल पहले ही कोविड के बाद, नहीं कोविड से पहले ही आई गेस, इन्होंने एक मिशन बुनियाद करिकुलम सेट किया था, ठीक है, टिल 8th क्लास। और ये मिशन बुनियाद का बहुत ही पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स देखे गए हैं, अभी भी वो कंटिन्यू हो रहा है स्कूल्स में। देन इन्होंने एक हैप्पीनेस करिकुलम इन्होंने किया लॉन्च अगेन 8th क्लास तक, इसके भी बहुत पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं। Then EMC 9th to 12th classes के लिए इन्होंने लॉन्च किया था। अभी हम पढ़ेंगे और कि EMC है क्या, फुल फॉर्म एंड ऑल। सो आपको पता होना चाहिए EMC, मिशन बुनियाद और हैप्पीनेस, 3 करिकुलम दिल्ली ने अपनी, अ, पढ़ाई में अभी हाल ही में ही, हाल ही में मतलब 2-3 साल पहले ही लॉन्च किया है। और किसी भी बोर्ड या सेंटर में ही आपको करिकुलम नहीं देखने को मिलेगा।
सो EMC की जो फुल फॉर्म है वो है एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम, ठीक है। सो साफ साफ फुल डेफिनेशन भी पूछी जा सकती है EMC की, एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम। और ये क्या है, ये बच्चे की ना बिजनेस माइंड जो एबिलिटीज़, एंटरप्रेन्योरशिप का क्या मतलब होता है, मतलब बिजनेस। सो बेसिकली जो बच्चे पढ़ते हैं स्कूल में वो ज़्यादातर क्या बड़े होके बनना चाहते हैं, उन, उनका प्रोफेशन ना एकदम सेट होता है कि या तो डॉक्टर या तो टीचर या तो प्रोफेसर या फिर ऐसे बहुत से प्रोफेशंस है। बहुत कम बच्चे होंगे जो कि बोलेंगे मैं बिजनेस मैन बनना चाहता हूँ या बिजनेस वुमन बनना चाहती हूँ। सो बेसिकली ये जो करिकुलम है ये बच्चों के उसी जो बिजनेस माइंड लाइक बच्चे हैं ना, जो आगे जाके बिजनेस मैन या बिजनेस वुमन बनना चाहते हैं, सो उनकी एबिलिटीज़ को ये और बढ़ावा देता है, ठीक है। इसके अंदर बच्चों को अपने न्यू बिजनेस आइडियाज़ ला के क्लास में रखने होते हैं, फिर हर एक स्कूल से एक या दो आइडियाज़ को आगे भेजा जाता है, फिर जोन सा आइडिया सिलेक्ट होता है उनको बहुत अच्छा खासा अमाउंट दिया जाता है उस बच्चे को उस आइडिया के लिए कि आगे वो अपना बिजनेस, वो पैसे से आगे जो इसका आइडिया उससे अपना बिजनेस खोल सके। सो बहुत अच्छा ये है और इस करिकुलम के अंदर बहुत अच्छे अच्छे बच्चों के आइडियाज़ भी देखने को मिले हैं। सो, ये EMC से रिलेटेड था। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Very important question, which IIT has recently launched the out of the box thinking course? So हाल ही में ये कोर्स एक IIT ने स्टार्ट किया है और इस कोर्स का क्या नाम है? Out of the box thinking course. तो हमें बताना है कौन सी IIT ने ये कोर्स को लॉन्च किया है। IIT Delhi, IIT Kanpur, IIT Madras या फिर इनमें से नन, कोई भी नहीं। सो, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number C, that is IIT Madras. So हाल ही में IIT Madras ने out of the box thinking course को लॉन्च किया है और ये क्या है अभी हम इसके बारे में पढ़ते हैं। सो IIT Madras Pravartak Technologies Foundation is calling for applications for the out of the box thinking OOBT. So ये IIT Madras जो प्रवर्तक है, ठीक है, इसने इस कोर्स को लॉन्च किया है out of the box thinking को, OOBT इसकी शॉर्ट फॉर्म है, through mathematics course. So basically ये जो कोर्स है ये किस सब्जेक्ट के अंदर लॉन्च किया है? मैथमेटिक्स, ठीक है। क्यों? कि बच्चों की क्रिएटिव थिंकिंग बढ़ सके। सो हमें यहाँ पे कोर्स भी पता होना चाहिए कि मैथ्स के अंदर, मैथमेटिक्स के अंदर ये कोर्स लॉन्च किया गया है।
और जो ये कोर्स है ये ऑनलाइन कोर्स है जो अपनी कंट्रीज़ के बच्चों के लिए as well as foreign countries के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इस कोर्स में खुद को एनरोल मतलब एडमिशन ले सकते हैं। सो बेसिकली ये ऑनलाइन कोर्स है जो ना कि सिर्फ अपनी कंट्री बट बाहर की कंट्रीज़ के बच्चे भी इसमें अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। सो बेसिकली हमें नाम पता होना चाहिए, मैथमेटिक्स के अंदर है, क्यों है, क्रिएटिव पावर बच्चों की बढ़ सके, और ये एक ऑनलाइन कोर्स है। सो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ है इस कोर्स से related. Next question, in which state of India और यूटी भी हम लिख सकते हैं, the first ever international conference on voter education was organised by the election commission. So कौन सी ऐसी स्टेट और या फिर यूटी, ठीक है, है इंडिया की ऐसी पहली स्टेट या यूटी जिसके अंदर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई और इसके अंदर बात की गई है कि बच्चों को वोटर एजुकेशन भी दी जाए, ठीक है, वोटिंग से रिलेटेड एजुकेशन बच्चों को होनी चाहिए स्कूल लेवल पे ही। सो, ऐसे ही कौन सी स्टेट में या फिर कौन से यूटी में इसके लिए कॉन्फ्रेंस रखी गई थी जिसके अंदर ये चीज़ फाइनलाइज हुई थी और किसके द्वारा, इलेक्शन कमीशन द्वारा। सो दिल्ली, राजस्थान, बिहार या फिर हरियाणा। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number A, that is Delhi. अब दिल्ली में ये भी एक नई चीज़ हुई है, हमने तीन तो न्यू करिकुलम के बारे में ऊपर बात करी थी, एंड हाँ, इलेक्शन कमीशन ने हाल ही में दिल्ली गवर्नमेंट को बोला है कि आप अपने स्कूल्स में बच्चों को वोटर एजुकेशन के ऊपर भी क्लासेस दो, if not classes at least उन्हें वोटर एजुकेशन के बारे में बताओ थ्रू वर्कशॉप या फिर एक ही क्लास या दो क्लास के दौरान आप उन्हें वोटर एजुकेशन से उनको, उनको बताइए कि ये क्या है, क्यों है ज़रूर, ज़रूरत बच्चों को वोट देना, कौन सी एज में बच्चे वोट दे सकते हैं, बेसिकली ज़रूरत क्यों है हमें वोट देने की, इससे ये रिलेटेड है। सो दिल्ली इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। सो आज की इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्वेश्चंस का लेवल कैसा लगा, कैसे क्वेश्चंस लगे आपको। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी और वीडियोस के साथ आऊँ तो आप प्लीज़ वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you so much for watching the video. Have a great great day.